अब चुनाव आने वाले हैं। पहली चीज़ तो किसी भी चुनाव को हल्के में नहीं लेना चाहिए। अभी तो पता नहीं नतीजे क्या हैं, लेकिन आज के चुनाव से सबसे बड़ी सबक यही है कि ओवर कॉन्फिडेंस मत करना कभी भी। किसी भी चुनाव को हल्के में नहीं लेना चाहिए। हर चुनाव कठिन होता है, हर चुनाव में हर सीट कठिन होती है। मेहनत करनी है और लड़ाई मत करना, अपने अपने एमएलएज के साथ लड़ाई मत करना। सब लोग मेहनत करना, मेहनत नहीं करेंगे तो। और इस चुनाव के अंदर सबसे इम्पोर्टेंट रोल आपका होगा, क्योंकि अब हम एमसीडी में हैं, जनता उम्मीद करती है भाई बेसिक चीज़ है सफाई तो करेंगे, बाकी चीज़ें तो जनता माफ़ कर देगी, सफाई तो करेंगे। अपने अपने एरिया में घूम घूम के कोशिश करो कि कूड़ा उठ जाए, डेली झाड़ू लग जाए, कूड़ा उठ जाए, डेली झाड़ू लग जाए। उतना काम अगर आप करा देंगे, मुझे उम्मीद है कि हम लोग चुनाव जीत जाएंगे। अपने अपने इलाके में इतना कर देना, मेरे कहने से लड़ना मत, लड़ाई झगड़ा अप्रैल में कर लेंगे। अपना ही परिवार है, परिवार में लड़ाई झगड़ा तो होता ही है, उसमें कोई गलत बात नहीं है लड़ने झगड़ने में, लेकिन अब लड़ाई झगड़ा हम अब मार्च अप्रैल में करेंगे। अभी चुनाव जीतना एकमात्र हमारा लक्ष्य होना चाहिए। फरवरी के महीने में चुनाव है, हम सबको मिलके उसके लिए काम करना है।
देखिए, आम आदमी पार्टी के लिए जम्मू कश्मीर के परिणाम से एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि इतने सुदूर इलाके में डोडा के अंदर आम आदमी पार्टी के युवा नेता महराज मलिक जी जीते हैं और जुझारू नेता हैं, बहुत ज़मीन पर उस व्यक्ति ने काम किया है। आ, बहुत खुशी है पूरी आम आदमी पार्टी को कि आम आदमी पार्टी का कारवां, arvind kejriwal जी का कारवां, उनकी ईमानदारी की राजनीति देश के अलग-अलग हिस्सों में पहुंच रही है। और आ, मैं समझता हूं कि जो मॉडल हमारा दिल्ली पंजाब का है, अब उसकी चर्चा जम्मू कश्मीर में भी शुरू होगी। आ, हरियाणा के जो परिणाम आए हैं उसके बारे में हम लोग बैठेंगे और उसके बारे में समीक्षा करेंगे। आ, निश्चित रूप से आम आदमी पार्टी आज एक राष्ट्रीय दल के रूप में पूरे देश में अपना विस्तार कर रही है और ये हमारे नेता केजरीवाल जी का जो शिक्षा स्वास्थ्य का मॉडल है, जनता के हितों के लिए काम करने का जो मॉडल है, उसका विस्तार है।
सर एक जरूर सवाल, स्वाति मालीवाल का ट्वीट, लोग राष्ट्रीय स्तर पर इंडिया अलायंस का गठन।
उसको आप देखिए।
ठीक।
सर, हरियाणा को लेके मुख्यमंत्री जी ने एक ट्वीट किया है, आखिर उन्होंने कहा कि कमी और बाकी चीजें, तो कमी कहाँ रहेगी सर? अट्ठासी सीट पे जब आम आदमी खड़ी हुई तो कमी कहाँ रहेगी सर?
अब आम आदमी पार्टी का जो संगठन है उसके बारे में बैठ के उस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। अभी तो परिणाम आए हैं, आने शुरू हुए हैं, बहुत सारी जगहों का अंतिम परिणाम आने दीजिए, उसके बाद बैठ के उसकी समीक्षा करेंगे हम लोग।